अब बिस्मिल्लाइ रख्मार्ण रुखी रजी आज हम अपना दूसरा क्लास स्टार्ट करते हैं इंफेक्ट 12 लेक्चर दूसरे का मिन्स के रिसेंट्डिय में एक क्लास दे चुका हूं तो यहां से लास्ट टेम में यहां तक पढ़ा चुका था एस्सेम्ली लेंग्विज नूटेशन और आज का जो हमारा लेक्चर है वह है रिस्ट डोग के लिए डाल दिया हैं यह एक्जयम पॉइंट उफ यू से बहुत इंपोर्टन है तो यह तोड़े लंबे हैं लेकिन मैं कोशिश करूँगा के खेर दो दूने तो खटम नहीं हो सकते लेकिन्ट पहलु जो रिस्क है वो आज मैं कोशिश करूँगा के खेंपों करूंगा। ठीक हैं और ट्लास मैंने तीन मुंटły में अर्ली स्टार्ट कर लिए एंश वकर कृम्स कर कर सकूं के यह एलेक्टरिसिटी का प्रॉब्लम है मेरे साथ लेप्टाप में इस तक वन आवर का चार्ज है तो मैं सोच रहा था है के लंभी क्लास ले लूँ तोड़ी अरली स्टार्ट करूं थाके बाद में मेरी लेप्टाप की बैटरी डाउन ना हो जाए अन्यवे इस आ डीकास्स टूडे क्लास सोच चैक्टर 2 यह जना यहां से हमारी आज की ग्लास सटार्ट हो गया है के नैचर अफ इंस्ट्रॉक्श्चंज डिस्टेंविश्टेंविशे कम्प्यूटर क्या जिस नैचर में आप इंस्ट्रॉक्शंड को डिकोट करते हो प्रॉसेस करते हों लोड करते हो या तो इन इंस्ट्रक्शन से हम computer architecture distinguish करते हैं पहचानते हैं कि यह कौन सा computer है इसका architecture क्या है जिस तरह मैंने पिछले classes में discuss किया था कि computer architecture varies and the instruction sets and the register के जो instruction mutations होते हैं वो भी architecture to architecture vary करते हैं ठीक है two fundamentally different approaches और कहते हैं इस वज़ा से architecture भी differ करते हैं instruction sets की तो कहते हैं जो fundamentally लफस में use कर रहा हूं कि वैसे तो बहुत से instruction sets हैं लेकिन फंडमेंटली दो बहुत popular important है वो है reduced instruction set computers and complex instruction set computers ठीक है तो मैं यह start कर लेता हैं दूसरी बात है कि हर स्लाइड जो नहीं मैं स्लाइड मैं स्टार्ट करूंगो इसके शुरूर में एक्मेंट के लिए मैं खामोश रहूंगा ताकि मैं आप लोग को तोड़ा time दे दूँग आप उबूरे स्लाइड पर glance करें मतलब उस पर नजर डालें और ताकि आपको पता चले जाए कि इस स्लाइड में क्या है अब सर क्या पड़ाने वाले एक मिनट के बाद मैं दुबारा स्टार्ट हो जाँगो और जो आपने देखा होगो मैं आपको detail explain करूगा इससे ये फाइदा होगा कि आपके जहन में खाका परेंगा उसमें कुछ अलफाज होंगे जिसको आप टार्गेट करेंगे और उस पर इस पर पर्टिकुलर्ली फोकस करेंगे कि सर जब बोलेंगे तो मैंने इन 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 लाइन्स ये जो आउटलाइन्स है इसको समझना है ठीक है और सड़िन जब मैं स् कुछ बूल चुके होते हैं तो anyway reduced instruction sets have one word instructions और कहते हैं इसको instructions होते हैं वह one word क्यों होते हैं that is why यह को reduced instruction set कहते हैं यह बड़े simple होते हैं ठीक है and require arithmetic operands to be in registers और इसको यह एक मसला है कि इसको जो खो ए curtवारेक्स उपरेंट्स जो हते हैं जिसके बीश में इप्रेस में क्फेलिकेशन डिफिजन यहांप तो कatisf unasky यह होना चाएए kya इंस के लिए requires बाइड होते हैं ठीक है सबस्त काнокों今 बंडिकशnh मैं आपको बता रहा हूँ, इसके बात पर डिटेल में जाएंगे, next slide से, complex instruction set में यह होता है, have multi word instructions, उसमें multi word instructions होते हैं, size में also vary, बड़े size word क्या चीज़ है, English में word अलफास को कहते हैं, computer science में word memory के एक block को कहते हैं, वो block चोटा भी हो सकते हैं, words differ करते हैं, कुछ instructions set ऐसे होते हैं, जिसमें 8 word जो है, 8 byte का होता है, कुछ में 32 bytes का होता है, कुछ में 64 bytes का होता है, 16 bytes का भी होते हैं, तो कहते हैं जो complex instruction sets होते हैं, उसमें multi word instructions होते हैं, and allow operands directly for memory, और कहते हैं, तो इसलिए इनको complex instruction set computers कहते हैं और according to my opinion दोनों के अपने अपनी जगह हैं लेकिन आज करके जो computer से हमारे पास गरों में जो मुझूद है तो यह मेजॉरिटी जो है complex instruction set computers है ठीक है let's move on आपके comments मुझे नजर नहीं आते क्योंकि मैंने slides multimedia mode में shift कि है मतलब 5 ही हैं इस वग मैं presentation mode में हूँ तो आप kindly अगर wise का कोई system हो तो मुझे interrupt किया करें कि यहां पर समझ नहीं है anyway मैं कोशिश करूँगा कि साथ-साथ आप लोग की comments भी देखूँ ठीक है तो let's move to the next slide मैं जरा comments बाट रहा हूँ सब कटी class ले सके है प्रेजेंट से इंशाले जी इंशाले प्रेजेंट से ठीक है प्रेजेंट चले मैं वहापस उदर जाता हूँ यह प्रेजेंट पे मुझे बात याद यह तो ब्यूंस्ट यहां पे कुछ students फेक attendance लगा लेते हैं और वो मेरे lecture को सुनते हैं नहीं बस एक साइब पर जले जाते हैं और login उन्होंने अपने हाँ को login status शो करते हैं और गरों में गुंते हैं बाहर चले जाते हैं और पर बाद में आ जाते हैं ठीक है या उन्होंने fake ideas बनाई हैं दोस्त उनके लिए यहां पे आके बहुत से ऐसी बात हैं जो मेरे mind में आ रही हैं और मैंने कुछ cases देखे भी हैं तो आचा कुछ students ऐसे हैं जह हमेशा से मसाहलिस्तान और खालिस्तान दो अगर क्लास early start हो जें या try to cooperate हम भी इंसान हैं आमें पे पाकिस्तान हैं यहां पो पते electricity का बड़ा मसलह हैं तो कोशिश किया करें अगर दो तीन मिनट क्लास early या दो तीन मिनट late तो इस से cooperate किया करें तो नॉर्मल यूनिवर्श्टी उन्हों में भी होता है पांच में क्ला इसका यह मतलब है कि हम पहले risk पे focus करते हैं यह जरह simple है ठीक है तो simpler को पहले start करते है risk instructions each occupy a single word यह जिस तर हमें ने पिछले slide बहुता दिया कि risk के जो instructions होते हैं वो हर एक each occupy a single word वो एक ही word के अंदर आ जाते हैं ठीक है occupy करते हैं single word को a load store architecture is used कि इसी में भी risk instruction set में भी बाकी instruction sets की तरह load और store architecture होते हैं मतलब आप load करते हैं या store करते हैं किसको करते हैं operands को उनको load करते हैं memory से उनमें values आज है meaning इसका क्या मतलब है only load and store instructions are used to access memory operands कहते हैं memory में जो operands है या जो data है वो operands में आप load करते हैं तो इसके लिए जो instructions use के जाते हैं उनको load और store कहते हैं यह बाकी instructions में इसे होता है बाकी architectures में भी ऐसे होता है operands for automatic logic instructions must mean registers कहते हैं जो simple instruction set है जिसे risk कहते हैं इसके लिए आपके जो instructions है automatic operations के लिए operands for automatic logic instructions उसके लिए क्या है operands must mean register registers में होने चाहिए registers क्या है यह भी एक memory है और one of them अगर दोनों ना कहते हैं खोई एक operands जो है वो register में होना चाहिए मैं भी given explicitly instruction word और कहते हैं explicitly भी यह present हो सकते है instruction word में ठीक है मतलब जो instruction word की जो memory है वहाँ पे भी explicitly आपको यह जो operands है यह जो variable upload करते हैं वहाँ भी explicitly available हो सकते हैं ठीक है let's move on forward risk instruction set अभी continue मैं जरा देखता हूँ कि अगर कोई अगर अगर कर भी रहें तो वह अपना नुक्सान कर रहे हैं चले anyway risk instruction set instructions data are stored in the memory कहते है instructions होते है instructions के लिए जो data जिस पर हम operation apply करते हैं वह कहां पर save होता है memory में definitely memory में होता है उसके बाद कहते हैं कि processor register contents are initially invalid कहते हैं जो processor के साथ attached memory होती है जिसको हम registers कहते हैं उसमें जो data होता है जो contents होते हैं contents का मतलब data वह initially invalid होता है क्यों invalid होता है उसकी वजह यह है because risk requires register operants data transfers are required before automatically कहते हैं operation से पहले हम transfer करते हैं data का memory से load करते हैं register में लाते हैं उसके बाद operants apply करते हैं आपके पास अगर already को data है और उस पे आप direct operants apply करें तो that is not valid यह मैं नहीं कहरा है यह इसके rules है इसका इसकी SOP है SOP standard operational procedure जिससे कहते हैं तो आप पहले data load करते हो memory से वह operants में आ जाता है operants में बाद में कोई operation apply करते हो ठीक है फिर next point है the load instruction is used for this purpose और इसके लिए कहते हैं हम कौन से instruction यूज़ करते हैं load यह देखे ना लिख लेते हैं load फिर इसके बाद हम लिखते हैं procedure register register का नाम लेते हैं ठीक है और memory location कामा के बाद memory location इसका मतलब है कि memory location में जो data पढ़ें contents उसको load करो कि इसमें registers में ठीक है तो यह से आप memory से data उठा के register में load करते हैं फिर इस register पे आगे कोई operation apply करते हो हमारे पास किसम के operation दो सकते हैं addition multiplication subtraction division यह normally इसको arithmetic operations करते हैं ठीक है logical operation जिसमें आप वो चेक करते हो कि यह काम है कि यह true false के तरफ and or not के उसको logical operations करते हैं हमारे पास addressing modes होते हैं मैं आगे जा रहा हूं आख़ी पॉइंट है slides पे addressing mode addressing mode का क्या मतलब है specifies memory location different modes are discussed later हम detail में बहुत से modes बात में पढ़ेंगे यह हमारे पास स्लाइड में इसमें 84 slides है तो इंशालला कोशिश करेंगे दो तीन लेक्चर के अंदर इनको cover करें और addressing mode specify memory location addressing mode में हमें memory location का पता चल जाते हैं specify होता है कि कौन सी memory location से हमने क्या data उटाना है किस पड़ उटाना है ठीक है इस modes का यह मतलब है मुझे एक point याद आ रहा है कि आज मैं कोशिश करूंगा आप लोग का assignment ले दे दूँं वह assignment जो होगी fully midterm exam के base के होगी और आप वह assignment जमा करेंगे हाफिज सर्मत के साथ heart form में या अपने किसी करीबी दोस्त के साथ वह आप अकटे करेंगे heart form में मेरे पास आएंगे उस assignments के base में फिर में मार्स लगाँगा और वह मार्स में assignment के नहीं लगाँगा वह मिट्रम exam के मार्स होंगे ठीक है मतलब मैं मिट्रम ले रहा हूँ assignment की form में बलकि सिर्फ मैं नहीं ले रहा तमाम स्टूडेंट्स हमारे सेंटर में जो हैं तमाम बीएस इसलामियात और बीएस कंप्यूटर सेंगे तो आप रेडियो हो जाएं ठीक है आज मैं आफिस सर्मत को एक टाइटल assignment का send कर दूँगा या ग्रूप बना दूँगा हरे ग्रूप हार्ट फार्म में प्रिंट ल चले लेट्स मूव ओन तो दे नेक्स स्लाइड रिस्क इंस्ट्रक्शन स्ट कैसे होता है और दे देखें कि मिसाल है यहां पर एक्जम्पल है इससार हमारे पास statement होते हैं दो ऑपरेंट्स को हम 8 कर लेते हैं और उसको किसी memory location में assign कर लेते हैं यहां पर हमारे साथ जो memory location है वो C है ठीक है तो A plus B और assign करो C यह देखें यह हमारे पास एक operation addition operation है और इसमें assignment भी origin है और नीचे मैंने यहीं explain किया है कि A, B and C का response to memory location के यह थीनों memory location है RTN का क्या मतलब है रिजिस्टर transfer notations जो यह थे हैं यह रिजिस्टर जो इसको रिखें मैंने आपको पहले मैं पढ़ा चुका हूं और रिजिस्टर transfer notations है यह RTN इसका मतलब है specification with this symbol symbolic means अगर आप यही उपर वाला operation RTN की जुबान में language में symbols में लिखना चाहें तो कैसे A और B को देखे brackets में बंद किया हुआ है दोनों के बीच में plus sign है इसका यह मतलब है दोनों को add करो और arrow का मतलब है comment कि इसका जो result है वो कहां पर डालो c में डालो ठीक है steps इसको कैसे करना है fetch contents of location a and b fetch का मतलब है तालाश करो दून दून दू जाके तो दोनों के contents दून दून दू वेलियूज इसमें जो है और उसके बाद क्या करो compute sum sum compute करो और आखर में क्या करो and transfer result to location c और c में हो result क्या करो transfer करो ठीक है मैं अगर कर भी रहें तो हार्ट फॉर्म में कैसे जमा करेंगे सर हम तो एक दूसरे से बहुत दूर है यार आप हमेशा देखें एगी मसले कड़े कर देते हैं मुझे पता है आप कोई गाव में कोई हार्ट का आप लोग को फायदा होगा मेरे पास रेकार्ड होगा करो को कंट्रोलर को जाए देखें आप लोगों करोना वारस के दूरान इमिटर में कैसे लिए है तो वह साफ्ट करेंटी तोड़ी कम होती है बाद वकाद आपकी जो स्पेस होती है वह एक्सपायर हो जाती है जो गूगल पर आपने लिए होती है या इमेल क्लासरूम पर अपलोड कर लेता है कोई मेल कर लेता है कोई वर्टसेप पे तो सब को कलेट करना मश्किल हो जाते है और भी डिफरेंट रिजन से हम जो काम देते हैं जो रिक्वेस्ट करते हैं आप से जिस तरीके का तो उसमें कोई फायदा होगो कोई बात होगी हर चीज म हाँ मैं पाड़ाय करें हाठ फाम में लेके दो दिन लेट मुझे देदे लेकिन दे दे और जरूर आपके गाउं से कोई ना कोई आता होका आप आते होगा यहर कोरियर करें यान 10 रुपयव ले लेए ले लेता है 10 एक टोकन लगा लेता है आप किसी और प्रविंस या दू अपना पाइदा नहीं समझती हर वा क्यार मसले कड़े करते हैं चले हमें आप इस इंट्रक्शन सेर्ट छिछर आज इंस्ट्रक्शन स्क्रिक्टेटे करें इस सीग्वेंस ऑफ सिंपल इस इंस्ट्रक्शन टास्क यह देखें सीक्वेंस कैसे एक्जिक्यूट होती है रिस्क इंस्ट्रक्शन सेट के लिए देखें R2 एक रेजिस्टर है और एक ऑपरेंड है A से लोट करो कंटेंट्स R2 में फिर नीचे दुबारा देखो B से कंटेंट्स लोट करो R3 में फिर नीचे क्या करो R2 और R3 को क्या करो एक करो और रिजेट कहां पर डाइलो R4 में और पिर यह स्टोर करो क्या C में में वह भी R4 में डालूं तो इस तरह से में footprint वी ओसाए ठीक है तो यह इस तरह अग्जिक्यूट और एक च्किंट instruction set जीसे कहते हैं ठीक हैं या reduce instruction set computers नर्मली तो load instruction transfer data to register कहते हैं जो load instruction है उपर वाला काम explain हो रहा है नीचे कहते हैं वो data load हो जाता है register में उनसे store instruction distribution transfer data to the memory और कहते हैं कि instruction transfer data जो है वो हम तेरा memory में save कर लीते हैं and destination differs with same operating order कहते हैं ये इसका यह मतलब है कि destination differs with same operating order देखें यह उपर और फोर एड उसमें एड होगी है डाल दिये फिर नीचे हम क्या कर रहे हैं कि दूबारो उसको स्टोर कर रहे हैं तो और फोर में तो इसका यह मतलब है कि कि destination differs के जो destination है जिसमें आप डाल रहे हैं वह डिफर हो सकते हैं वह सेम ऑपरेंड और क्याते हैं ओडर वही सेम ही रहेगा ठीक है तो इस तरह यह एक्जिक्यूट होते हैं अच्छा आप प्रोग्राम मेमोरी में कैसे यह सारा प्रोसेज मेमोरी में कैसे होता है वह इस देता हूँ आए बस यार जो भी करने टीसेस किसी तरीके से मुझे पहुंचा दे और या किसी एक स्टूर्ड के साथ या इस तरह भी करें आप किसी दोस्त को इमेल करें अपने गाउं से वाटसेप करें वो दोस्त आपके लिए से प्रेंट आउट ले ले गा और स्टैपल कर ले गा और मोझे अपने साथ रखके जमादा कि मेरे साथ समिट कर लेगा जो करने वाले रहते हुआ हैं किसी भी दरीके से आप टीसी एस मत करें पिशावर में जिस दोस्त के साथ प्रेंटर है गर में वो सब के लिए और बास खतम देट सब्सक्राइब है अच्छा मेमुरी में मैं एक्स्प्लेंड कर रहा हूं यह प्रोसेश कहते हैं यह जो इससे पहले हमने चार इंस्ट्रक्शन का जो प्रोग्राम पिछले स्लाइड में पढ़ लिया कि उसी को आए प्रसीड करते हैं जरा मेमुरी में से आए कहा है ठीक है? 32 बिच्ट रुडू वर लेंथ बायट अड्रेसबल यह आपको पढ़ा चूँक हम पहले यह टिज्डिक है बायट अड्रेसबल है और इसकी जो वर्ड लेंथ होगी 32 भी टो गी प्लेस फ़र्स रिस्क इंस्ट्रॉक्शन फट पलेस फस्ट रिस्क instruction होगा वह किस aut info एड य एड्रिस पर होगा और इसमें फॉर फूर बाप आप देखें remaining instructions और उसके बाद udah ऊब तो पहला आई पे होगा उसमें प्र फॉर एडेकня तर नेक्स्स जो स्में फीर फॉर और बाइट हो का y2 फे और सुम дов Kभी और फिर वर्त था यह था नेक्सट वर फोलगई से और स्टार्ट मरिं प्र आइपाइड के बैस्ट विद्स फॉर स्टाट यह ज़ो नेक्सट वो अई-ई-ध्र लाग्स होते हैं या Memory Addressing का एक मेकनेजे में तरीका है और वर्ड में जो है वो 32 बिट में हो सकते है 64 बिट में हो सकते है मतलब नॉर्मल इसमें हम इसको हम बाइट में कहते हैं 8 बाइट 16 बाइट 32 बाइट 64 बाइट इससरां टॉरा इससे ईससा हुआ कि in सब्सक्राइब करें जैंक है इसको डारेकली करें है इसने इससे ईसको डैक्ली इससे टेपाइब ह। करते हैं बाद के स्लाइड में यह जो इश्वे हम इसको डिटेल में डिसक्स करते हैं ठीक है इसको हम बाद में डिटेल में डिसक्स करते हैं ठीक है I hope कि आपको a program in the memory कि यह कैसे store होता है और कैसे आगे जाता है आपको understood, I hope you have understood that, आपको समझ आ चुपा होगा, ठीक है, मैं आगे जाता हूँ, next slide पे, so, यहाँ पे, इस slide पे अगर आप देखे तो, देखें, वही पीछे जो बाते हम पड़ शुके हैं, वो memory में आपको मैं दि execution है, execution IP हो जाती है, अब यह जो हर एक खाना है, cell है, block है, देखो जिसमें R2 का हुआ है, यह एक word है, नीचे वाला load जिसमें R3 कामा B है, load R3 कामा B यह दूसरा word है, पिर नीचे 8 R4 कामा R2, R2 R3 को 8 को R4 में डालो, यह पिर क्या है, तीसरा word है, पिर चोता word किदर है, C को R4 म वाला, इस तरह dot dot का मतलब है, यह सारे word नीचे continue है, memory completely से बरी होती है, और A, B, C, यह नीचे सारे word show कर रहे है, देखो, right side पे मैंने लिखा है data for the program के, in words में data पढ़ा होता है, किसके लिए program के लिए जो आप execute कर रहे होते हैं, यह जो आपका concern program होता है, ओपर मैंने क्या लि contents का क्या मतलब है, इन में जो data होते हैं, इसको contents केते है, address के नीचे यह addresses है, byte addressable addresses, देखें पिछले slide पे मैंने आख को बताई है, तो इस तरह यह reduce instruction state में instruction को memory में इस तरह store करते हैं, organize करते हैं, इसकी physical जो shape है और ऐसी होती है, ठीक है, तो next slide पे मैं अच्छा, ठीक है, तो मै next slide पे जाता हूँ, और वहां पे next slide से शुरू करते हैं, ठीक है, मतलब आपको I hope इस slide पे समझ आ चुकी होगी है, अच्छा next आ जाए, instruction execution sequencing के यह जो instruction है, यह execute कैसे होते हैं, इनकी sequencing कैसी होती है, how is the program executed, कहते हैं, program कैसे execute होता है, तो कहते हैं कि processor has program counter, processor में एक register होता है, उसक इसका नाम होते है program counter, वो एक register है, ठीक है, आफिर में मैंने register लिखा भी है, address I for the first instruction placed in PC, कहते हैं, जो address I है, पहले instruction के लिए है, कहते हैं, इसका जो address है, हम PC में रखते हैं, PC का मतलब क्या है program counter, यह program counter यह count करता रहता है, एक-एक instructions को count करता है, तो इसकी sequencing or execution ऐसी होती है, यह पर यह स्लाइड पर हम क्या पड़ रहे हैं, कि sequencing कैसी होती है, execution कैसी होती है, वो ऐसी होती है, PC के दो होती है, ठीक है, पर आगे next point में है, control circuits, जो हमारे पास C होता है, control unit, उसमें कुछ ऐसे control circuits होते हैं, जो fix करते हैं, execute करते हैं, वो fix करते हैं, और पिर आपके instructions क्या करते है execute करते हैं, I'm sorry for, मेरे खाल से मेरी family, बच्चों की या family की तुड़ी अवाज आ रही है, तो इसके रिए मैं माजरत चाहता हूँ, गर में बैठके मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो I hope you can understand, ठीक है, तो, control circuits, switch and execute instructions, one after another, और कहते हैं, यह जो control circuit है, वो instruction को fix कर लेते हैं, उसक सारे step by step, order by order, one by one आते रहते हैं, ठीक है, तो, sorry, मैं थोड़ा पास लेके, पानी भी रहाता हूँ, तो, इसमें क्या है के step by step, order, one by one, straight line में सब कुछ execute हो रहे होते हैं, during execution of each instruction, PC register is incremented by four, और वही बात देखें कि instruction की execution जब हो रही होती है, तो PC जो register है, वो four पर increment होते है, क्यों, हमारे word का size four है, तो यह जब four पर increment होता है, यह next उस address पे चला जाता है, किस address पे, next word पे, फिर four पे increment हो जाते है, फिर next word पे चला जाते है, और memory में हमने store भी इसी तरह किया होगा, पिछले slide में आपने लेख लिए, कि हर चार bytes के gap पे एक नया word start होता है, तो वो जो PC है, वो increment होता है, और step by step एक एक word पे जाता है, और इसी तरह step by step, each word execute होता है, और each word में एक instruction पढ़ा होता है, तो इस तरह यह normal execution होत PC contents are I plus 16 after store is executed, जब आप store execute करते हैं PC पे तो कहते हैं, इसके जो contents है, वो होते हैं, I plus 16 पे ठीक है, यह PC के अंदर contents के बारे हम बता रहे हैं, PC contents are I plus 16 after store is executed, तो आप जब store का यह मतलब है, कि जो इंस्ट्रक्शन होते हैं, वो तो execute होते रहते हैं, इनको कहीं store भी होना चाहिए, जो हम store operation काल करते हैं, तो PC के अंदर content जो होते हैं, वो भी step by step save होते हैं, तो हर I plus 16 के बार देखें, I suppose अगर आपका अब one है, तो one zero है, zero plus 16, तो 16 जो है, bits पे जो contents है, वो save हो जाएंगे, और उसके बार पिर next 16, फिर next 16, फिर next 16, फिर next 16, यह 16, let's see, मैंने लिका नहीं है, ल बाइट होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन नॉर्मल इसके अंदर इस तरह का mechanism होता है, इस तरह यह save होते रहते हैं, let's move to the next slide, अच्छा, एक question आया है, कि सर यह 16 पे क्यों, तो जिस तरह मैंने request कर दिया है, कि reduce instruction set, यह simple है, और आप PC के अंदर जो program counter का data होता है, जिसको देखें, PC में हमारे पास counter होता है, तमाम memory के जो words होते हैं, जो blocks होते हैं, उसके बारे में PC को पता होता है, तो PC baby आपको store operation काल करना चाहिए, कि PC के बारे में सब कुछ store हो, PC के अंदर भी store हो, अगर PC के अंदर सब कुछ last कर गया है, तो पिर आपके सारे instructions last हो जाएंगे, अब main question पे आते हैं, कि 16 क्यों है, यहां पे तो 16 है, यह तो simple instruction set है, आप complex instruction set में जाएंगे, तो वहां पे जो recent computer से हैं, उसमें 16 नहीं है, उसमें 16 से ज्यादा है, और 16 क्यों है, यह एक proper SOP architecture पर depend करता है, बलकि यह company से आता है, यह हम नहीं करते हैं, मैं और आप नहीं करते हैं, यह automatically अंदर होता रहता है, यह instruction, architecture में होता है, पहले से predefined होता है, कम नहीं से आता है, hardware based operating हम पढ़ रहे हैं, operations हम पढ़ रहे हैं, hardware level पर यह sequencing और सब कुछ कैसे operate होता है, तो hardware में, रिजिस्टर में, प्रोसेसर के साथ जो register PC attached होके आता है, तो वह तो कम नहीं से आता है, इसके लिए पहले से कुछ SOP होते हैं, standard operation procedures, कुछ rules होते हैं, rules के मताबिक architecture बनता है, जो, और उस architecture में, जो specified PC contents होते हैं, मतलब IPLESS 16, IPLESS 32, तो उसके मताबिक होते हैं, यह में और आपके बस में नहीं होता है, ठीक है, I hope you have, I have understood, you have understood me, and I hope I have, I have answered your question in a more better way, I hope you have understood, ठीक है, but words to normally 32 bits होता है, why they store 16, देखें, आचा, student कहता है कि search, देखें, आप इन दोनों को mix-up क्यों कर रहे हैं, जो memory में हैं, वो 32 bits हैं, मतलब 4 bytes का एक word, और आपका PC है, वो processor के साथ होते हैं, तो memory में जो है, mechanism तोड़ा different है, और processor के लिए fast चीज़ है, जल्ली जल्ली आनी चाहिए, ठीक है, तो इसलिए इसका यह होगा कि 16 bit के बाद यह store कर रहा होगा कि इसको fast access चाहिए, तो इसलिए देखें, मेरे एक बाद याद रखें, memory में जो word की scheme होगी, हमेशा PC में contents जो store किया जाएंगे, वो इससे less number होगा, अगर वो 32 है, यह 16 होगा, अगर वो 64 है, यह 32 होगा, fast accessing के लिए, और यह मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि यह architecture में आता है, अगर आप से मैं question कूछ हूँ कि यह गाई के सर पर सीम क्यों नहीं होते हैं, तो यह वो definitely नहीं होते हैं, जो male होते हैं उसके सर पर होते हैं, जो female उसके सर पर नहीं होते हैं, तो try to understand, जो mechanism, जो architecture कमने क की तरफ से आता है, और वो जान बूच के आंके बन करके, वो कोई architecture नहीं बनाते हैं, इसके लिए काफी research होती है, कि speed effect नहीं हो, organization जो है, वो architecture की वो effect नहीं हो, cast effect नहीं हो, बड़ी चीज़े इसमें वो involved होते हैं, ठीक है, तो let's move to the next slide, ठीक है, I hope next 32 हो गया, यह बस fix 16 ही होगा, देखें इरशाद, यह हम जो slides आपको पढ़ा रहा हो, यह ना बहुत पुराने ना बहुत recent है, अब मुझे यह बताएं, आज के दिन जो computer आया है, उसके instruction set और यह theory तो एक साल या दो साल या कुछ आससे बात books में आएंगी, तो इसके modern computers हैं, जिनके जो PC में जो contents update होते हैं, वो big number में होते हैं, मतलब वो 16 bits के बजाए 64 bits में होते हैं, 1 to 8 bits में हैं, और इसके अलावा उसकी memory में organization है, जिससे byte addressable mode कहते हैं, मतलब words में कैसे बनाए जाते हैं, तो वो भी बहुत updated है test है, क्योंकि दुनिया मैनत कर रही है, और नहीं नहीं चीजें, नहीं नहीं technology दिन बदिन आ रही है, ठीक है, तो यह 16 fix नहीं है, it differs, it varies from architecture to architecture, ठीक है, I hope I have answered your question, और मैं उमीद करता हूं कि बाकी students भी मेरे साथ हैं, ठीक है, तो एक 15 min class में और लेता हूं, उसके बाद पिर मैं आज के लिए, इस वक के लिए काफी है, इवनिंग में अगर मुझे time मिला तो मैं कोशिश करूंगे कि एक class extra ले लो, रोज़ाना, बास वकाद 20 दी नहीं होती, बास वकाद कुछ और issues आ जाते हैं, future में possible है, कभी कबार आ जाते हैं, तो मैं कहता हूं कि हम हमारा course रहने आ जाए, ताकि हम आगे साथ-साथ जात हूं, यहां पर है के details of instruction execution, अब पिछले साथ पे मैंने आपको execution भी बताई है, उसके साथ sequencing भी बताई है, यहां पर details है, details of instruction execution, two phase procedure कहते हैं, two phase procedures जो है, वो two phase पे involved होता है, उसमें fetch भी होता है, execute, पहले instruction fetch किया जाता है, memory में, और फिर उसको load करके processor के पास लाके execute किया जाता है, not execute perform, क्योंकि execute के separate phase section है, तो overall procedure के लिए आप execute का लफ़ नहीं यूज़ कर सकते हैं, fetch involves read operation using PC value, PC से address लेकि आप memory में जाते हैं, वहां से आप reading करते हो, data read कर लेते हो, और वो जब मिल जाती है, आप data वो पर load करते हो, कहां पे registers में, और registers हमने से कहां पे होते हैं, वो processor के सा जिस तरह एक register है, आई-र, जिसमें instructions load होते हैं, instructions होते हैं, जिस instruction register कहते हैं, और उसमें क्या होता है, data placed instruction, instruction register में, जो data आप memory में सर्च कर लेते हो, fetch का मतलब है search, जिब search कर लेते हो, वो load कर लेते हो, तो वो पिर आप कहां पे रखते हो, IR में रखते हो, ठीक है, तो ठीक है, अच्छा, तो वो आप इसमें रख लेते हो, पिर क्या है कि to complete execution, आगर आप execution complete करते हैं, तो इसके लिए क्या होते है, control circuits, examine, जो control circuits होते हैं, वो execution को complete करने के लिए examine, देखते हैं, encoded machine instruction in IR, IR में एक और instruction होती है, जिसे encoded machine instruction क कहते हैं, उसको decode करना पड़ते हैं, यह बहुत complex procedure होते हैं अंदर, आप लोग को पता नहीं होता है, आप लोग तो सिरफ screen पर देखते हैं, hardware के अंदर यह बहुत easily नहीं होता है, असानी से, तो आगर इसका यह मतलब है कि execution complete करने के लिए कुछ proper code होता है, जिसे decode करके पूरा procedure complete किया जाते है, ठीक है, और वो क यह बहुते हैं, यह यह जितनी step by step operations यूपर से IR में fetch होते हैं, फिर execute होते हैं, यह instruction register से उठाए जाते हैं, data उसमें पढ़ा होता है, तो कहते हैं यह specified operation is performed in step, step में perform किया जाते है, example great है, कहते है, transfer operands, पहले operands transfer किया जाते हैं, इसमें data load किया जाते है, पर perform automatic, उसके उपर को perform किया जाते हैं, also कहते हैं, PC is incremented, और हर work जब operation होता है, तो PC जो है, वो increment होता रहते है, वो उसमें pointer रखा जाते है, next location को, each time next location पर move करते हैं, ठीक है, PC का मतलब है program counter, यह register है, और इसमें memory के जो organization पढ़ी होते हैं, इसके addresses पढ़ी होते हैं, ready for next fetch, और each time PC में जब वो increment हो ज next fetch के लिए ready हो जाते हैं, आप में memory में दुबारा जाके वहां से कोई और contents, कुछ हो, contents load करोंगा, कहां पर IR में पर उसकी proper decoding, instruction decoding होगी, proper execution होगी, ठीक है, इस तरह यह होते है, next let पर जाते है, branching, ठीक है, ठीक है, आजे है, next, उस पर, आजे, we can illustrate the concept of branching with a program that adds a list of numbers, branching का concept, next slide, तुम्हें आपको पढ़ा रहा हो, यहां पे थोड़ी theory पढ़ते हैं, ठीक है, यह आज हैं डारेक पहले उदर जाते हैं, यह देखें, यह एक program है, वो memory में loop case execute होते है, ठीक है, उपर एक word है, उसमें है, load r2, and जो है, कुछ numbers हम ले हैं, array की form में आपके सकते हैं, रेके यह और फिर पी जो है, register कर रहे हैं, ś venture कर रहे हैं, फिर क्या है, Loop legally. Ones Partoa हो रहे है,Determine Address of Next Number, हर वक जारी रहते है Next Address हर लूब कियाँ है All남 गड्याट्रिस है,अ इस को Load किया जाते है, फिर क्या होता है छी किना है पर अर्भाइफ में Load किया जाता है और आखियन को Can eines of each of next number, जाला जाते है फिर European dot किया होता है. यह सब्ट्रेक के लिए पिर घिरे अर्टु यह एड्रिस पर जा तो सब्ट्रेक कर लेता है पिर ब्रांच का मतलब किया। इस कंडिशनु परें अगर तो में जग वेलिऊ पड़ी है, तो लूप जाए रहे यहाँ पर टरप्राइमिये तो आखया धिया से गेटर नियां तो लूपूँ महां टर्मिनेट हो जाते हैं ध्iny एक्लाने में ख्म जाया हंघूँ सं अगर आख है लूपू पर Cristal सब्सक्राइब टर्मिया में यहां पर जाते हैं आखर है तो इस तरह होतार 더 बाली जिएरो से greater नहीं है तो loop यहां पर terminate हो जाते है खतम हो जाते है और आखिर में पर result क्या जितना भी sum क्या होता है या subject क्या होता है और 3 में डालो store इस तरह यह memory में देखें डाट डाट का नीचे का यह मतलब है कि यह continue यह memory में इसी तरह ही है loops चलते रहते हैं और fetching इस तरह होती है execution ठीक है तो यह branching के concept है यह भी instruction set में होता है और नर्मरी आम जबान में इसको हम इस फिल्स फिल्स कहते हैं तो यह भी मैंना आपको पढ़ा दिया ठीक है some operations performed repeatedly so there program contents a loop और कहते हैं यह operation बार बार perform किया जाते हैं repeatedly क्यों वहाँ पे loop चल रहा होता है जब तक loop true है यह add होते जाएंगे सारे numbers आखर में numbers का है ऊपर देखें ना वहाँ पे end ता तो वह end में जितने भी numbers है वह सारे add होते जाएंगे आखर में पिर आपको loop जब terminate हो जाते है तो result store भी किया जाते है और आप उसको display भी कर सकते हो लूप बाड़ इस्ट्रेट लाइन इंस्ट्रक्शन सीक्वेंस और कहते है लूप की बाड़ी है उसमें क्या है स्ट्रेट लाइन इंट्रक्शन सीक्वेंस इौएंस में लिए गए है और zwrाल वो clear है एक एक, असरि में इसक्ते स्ट्रेक्ष contains our key यह स्ट्रेट इमर्म इस मालुम करते हैं और इड्रस पर जहा क्र आक्र नमब उठाते हैं फिर क्या करते हैं उस वह नमबर जो है उसको כत लोड लोत कर लेते और लोडेबेंड-वईल्यी फ़र्मगर 서्न लोड कर लोड़ करते हैं और एडिफ कि और branch instruction causes repetition और ये जो branch instruction है इसके वज़ाद से repetition होती रहती है जुँल हमें जिसके हमें जरूरोत होते है looks के अंदरे ठीक है next slide पर ये में आप हो समझा दिये और फेर branch will continue के कैसे होती है देखे न do as you चुम होगी तटीक है फ़ेखे अच्छा के सि कुश डे रहे हैं कि यह कुछ स्टूडन्ट लेट आरे हैं यह मानी कर रहे हैं आप सब लोग अपने आपको दोका दे रहे हूं और बिजल्ट में भी शुरू होरह है वह हम बेजिल बनाएंगे असेमेंट से रखेंट के वेज पर तो लग आप पता जाएगा वो ठीक है हम टीचर बचंग नहीं है उदर प्रेजिड्ट आसाइमेंट देखें कि कोन कब आ रहे है कोई लेट आ रहे कोई गब बना रहे कोई क्या आपको पता नहीं है मेरे मांड क करता हूँ. चले आज है यहां पर branching, आच्छा branching assume that size of list and stored at location, इसके क्या मतलब है, assume that size of list के जो list की size है वो N है, stored at location N और जो capital N है इस location पे हम ने पूरी list save कि और लिस्ट में क्या है नम्बर जे और नम्बर के लिए इस टाम लूप चला रहे होते हैं और लिस्ट के अंदर जितने भी नम्बर से हो सारे हम एड़ कर रहे होते हैं यह इस सारा के रिलेटर परोग्राम आप सेकंड एफस समस्टर में खर भी चुके हो कि आपको कुछ न आपको पड़ा रहा है यह रिजिस्टर आर्टू एस एकांटर कहते हैं इस वक्राइब को आप यूज कर सकते हैं इस आप कांटर इनिशलाइज तो एंड टीक है और आर तू जो है देखें न मेमोरी में जाता हूं यह ना पर देखें के आर टू काम इस रेजिस्टर ले र आर टू में तमाम वेरियूस पड़े हैं और नंबर वन का यह मतलब है कि इस टाइम एक को आगे इंग्रेमेंट करते जाओ रू में ठीक है या सब्ट्रेक करते जाओ एड के लिए एड और सब्ट्रेक दोनों में सिरफ एड और सब्ट्रेक बाकी प्रोसीजर वही सेम होता है दोनों की लिए ठीक है तो ठीक है अच्छा सर नेट ही शुकता इसलिए लेट हो गया अब सर्मस्य प्रीश सकते हैं हर क्लास में फॉस्ट्रेक मेरे थे देखें यार यह यह जो स्टूडेंट्स के साथ मस्ले आ रहे हैं कोई लेट उटता है किसके साथ नेट नहीं होता ह कोई इस तरह के मसले अमारे साथ भी है आज मैंने सुबर रेक्वेस्ट की थी कि यह मैं क्लास तोड़े पंदस मेंट अर्ली स्टार्ट कर रहा हूं तो सब कुछ स्टूडन कह रहा है कि सर टायम पर शूरू कर यार मैं भी आप लोग के तरह इनसान हूं आप लोग के साथ यह तो जब मसलें आ सकते हैं, तो मेरे साथ भी कभी के बाः आ सकते हैं तो खुद तो और फॉफ करतें पिर जो मैं कहते हूं पर तो मस Green these कि यह बच और यूज पर आजए हैं पिर यहां पर है के बॉडी आफ लूप ने इस्ट्रक्षिन केते हैं बॉडी है के बॉड़ी म में यह काउंटर है ठीक है मतलब लूप को कम करते हैं हर वक्ता कि वो जिरू की तरफ चले जाए और आखिर में वो इकल टु जिरू हो जाए और लूप टर्मिनेट हो जाए इसका यह मतलब है इस लॉजिक को तोड़ा समझे ठीक है पिर नीचे हैं ब्रांच इफ ब्रांच इ वो इसको नीचे लाता जाए मगर अगर अगर लूप में दस डिजिट है तो दस दफाई चलेगा टेन नो एट सेवन सिक्स फाई फोर त्री टू वन जीरो जीरो की तरह आएगा ठीक है नान टू जीरो चलेगा ठीक है अगर दस वैल्यू है क्योंकि यह एक तो पिर जब ज चले जाओ और तमाम रिजल्ट को क्या करो डिस्प्ले करो एस लांग एस कंटेंट्स अफर टू और ग्रेटर देगो ना वही मेरे बात पर जब तक अर्टू के कंटेंट्स जीरो से ग्रेटर है तो यह एडिशन पर फार्म होती जाएगी अधरवाइस लूप टर्मिनेट ह करो अगर नहीं है तो एडिशन वाला जो परेशन है वह उसको कीप कॉंटीनिव रखो उसको एड करते जाओ ठीक है अब यह कंटीनिव है आज जमने काफी स्लाइट पर लें लेकिन एनिवे कंटीनिव करतें एक 10-15 मिन के लिए और भी मेरे पास बैटरी 31 मिनिट रहे गग है हमने टाइम टेबल इसलिए फिस बनाया है कि सब उसे टाइम पर आज है और सर हम कोई दोका नहीं दे है आप बाइदर वे सोरी सर फालेट अच्छा ठीक है चलिए जो भी है ठीक है आच्छा यहां पर आज है सर जी बहुत है आज के लिए यार यह लालले किंग साब आप पढ़ते हैं ठीक है फिर मैं वाइंड़ परता हूं और सरमत को कहे कि मुझसे कंटेक्ट करें आज शाम तक मैं अभी नहीं दे सकता टॉपिक आज शाम तक नहीं दूँगा तो सरमत को मैं टॉपिक दे दूँगा पिर आप लोगो को दे देगा साइमेंट की लोश के बिए यह ब्रांच वाला एक स्लाइड है इसको पढ़ लेते हैं और यार यह खतम नहीं और इस पर काफी मठीरियल है रिडीस इंस्ट्रक्शन सेट पर तो चले नेक्स स्लाइड में इंचाला यह खतम हो जाएगा नेक्स लेक्चर में पर और उसके बाद पर हम क्या पढ़ेंगे कंप्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट परेंगे जो कि बहुत आहां है यह क्यों यह थे आम टापिक में आपको पढ़ा रहा हूं अच्छी यह बात सुनें मैं बिंग इस टीचर आपको वह वह टापिक्स पढ़ा रहा हूं जो बहुत इंपोर्टन टापिक है ताकि कल को आप य इस सब्जेक्स परफेक्ट वह ताकि आहम आहम टापिक्स आप लोगों कर रहा हो जाएं और आप लोग वाकी समझे के सर्में मैंने करके जो आहम आहम चीजी थी बड़ी बड़ी चीजी थी वह हमें पढ़ाई है और हम कंप्लूटर अर्टेक्चर को बेतर तरीक से समझ सक ठीक है तो चलिए यह तुम्हें पढ़ा दिये यह मैं पढ़ाना चाहते है इसमें है अब ब्रांचिंग का आखरी स्लाइड है और इसमें ब्रांचिंग कैसे होती है ब्रांचिस देट टेस्ट अ कंडिशन और यूज़े इन लूप्स और वेरिस अदर प्रोग्रामिंग ट लूप्स यह जाते है One वेर्य कंडिशन ब्रांच इस तू कनपार कंटेंट्स और गर रहे हैं कि के से कहते हैं कंडिशन बरहे ब्रांचिंग के यूजरुं के लिए हैं देखेसन के मैं चाहिने पर और एकिर अचिक हुने डिरेख्टेंट के लिए ग्रपश नौनक डिएं terminate हो जाएगा, in generic क्या होता है, in generic में क्या होता है, assembly language में क्या होता है, with mnemonics, the same instruction might actually appear as, यह जो उपर वाली condition है, वो उसको आप assembly language में कैसे execute करते हो, ऐसे, देखो ना, branch greater than, ठीक है, bgt, branch if greater than, क्या लिखते हैं, bgt, bgt का मतलब है, branch if greater than, वही उपर वाली बात, r4 greater than r5, तो आहा if greater than, अगर r4 में जो value है, वो r5 से greater है, तो क्या करो, आगे ल, double, o, p लिखाए, loop को continue करो, तो assembly language में हम ऐसे लिखते हैं, और assembly language का जो architecture है, वो बहुत बैसे के, बहुत जादे यूश्टियों में, computer architecture में, assembly language भी थोड़ी बहुत पढ़ाई जाती है, या assembly language थोड़ी बहुत सम So, that's all for today, I was willing to pursue ahead, to teach you more and more and more, but because of some students, as usual, they are requesting me to stop, sir, they are requesting me, that's enough for today, please stop, that is why I am stopping it, otherwise I am still very keen to keep continue and decide students, the charge in battery, it's also not supporting me for the time being, because I have almost 10 to 15 minutes charge left in my PC, so take care, till then, Allah Hafiz, and soon, I will be back, I may take a random class, out of turn class, sometimes in evening, in afternoon, or in early morning, ठीके, आप मुझे यह मुझे यह मुझे यह मुझे कोर्स भी खत्म करने हैं, आप लोग को समझाने भी अपने रिस्क भी आलाल करनी है, आप शाम तक मुझे मुझे कंट्रेट करेगा, मैं उसको टॉपिक दे दूँगा, assignment के लिए, और आपने हार्ट कॉमिट करनी है, अगर मीनी हार्ट फॉर्म में, ताके मैं मार्स लगा के आपने साथ रिकार्ड आलमारी में रख कूँ और कल को मैं आपने आपको जिस्टिफाय कर सकूँ के भई, इस assignments के बेस पे मैंने मार्स लगाए है, thank you very much, that's all for today, all by hafiz.